नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का Manoj study centre YouTube channel पे। दोस्तों, इस वीडियो पे हम बात करने वाले हैं लेखपाल की जो आठ हज़ार पचासी वैकेंसी है, इसमें सोलह चार महिलाओं की सीटें हैं, इनमें कैसे डिस्ट्रीब्यूट होगा, कितनी सीटें मेल की हैं, कितनी फीमेल की हैं, किस तरीके से आपका ये कटाव बनने वाला है, ये सारी वीडियो में इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं। देख सकते हैं यहाँ पर देखिए विज्ञापन है, जब आपका आया था वही एडवर्टाइजमेंट हम आपको दिखा रहे हैं। यहाँ पर देखिए पहले वैकेंसी आप देख लेते हैं। वैकेंसी देखिए यहाँ पर आपकी जनरल मतलब जनरल की कह सकते हैं अनारक्षित की बत्तीस सौ इकहत्तर है और सोलह सौ नब्बे आपकी अनुसूचित जाति अनुसूचित जनजाति, ये सब डाटा आपका दिया गया है। यानी कुल मिला के कुल वैकेंसी जो आपके टोटल हैं वो आठ हज़ार पचासी पद ही भरे जाएँगे। अब यहाँ पर देखिए एक और देखिए कॉलम दिया गया है साफ साफ नीचे, यहाँ पर देखिए सारणी टू क्षैतिज, यहाँ पर क्या लिखा हुआ है, क्षैतिज आरक्षण का विवरण। इसमें देखिए यहाँ पर भी पदों संख्या एक सौ उनचास बताई जा रही है, स्वतंत्रता संग्राम सेनानी के आश्रित। इस तरीके से यहाँ पर आप देख सकते हैं दृष्टिहीनता एवं कम दृष्टिहीनता के जीरो है, बधिर श्रवण शक्ति में हाउस 102, ये जो वैकेंसी है ना। और यहाँ पर भी आप देख रहे हैं ना महिला लिखा हुआ है, फीमेल कैंडिडेट की सोलह चार वैकेंसी है और यहाँ पर भूतपूर्व सैनिक की तीन सौ सत्तासी है, ठीक है ना। तो ये जो वैकेंसी आपकी दी गई है ना 1604 हम मान लेते हैं, 1604 वैकेंसी आपकी दी गई है। टोटल वैकेंसी हमारी कितनी है, आठ हज़ार पचासी है। इसका अगर हम परसेंटेज निकालें है ना, तो कितना परसेंट महिलाओं की वैकेंसी दी गई है, लगभग 20 परसेंट के आसपास आपका प्रावधान है कि 20 परसेंट वैकेंसी रहेंगी। जब इसको आप सॉल्व करेंगे है ना, यहाँ सोलह सौ चार है, आपको इसको जब सॉल्व करेंगे तो आपका आएगा उन्नीस दशमलव एट थ्री परसेंट। यानी हम लगभग ये मान सकते हैं कि जो आठ हज़ार पचासी में जो वैकेंसी है वो आपकी 20 परसेंट वैकेंसी आपकी महिलाओं के लिए रिजर्व रखी गई है। यानी आठ हज़ार पचासी में 20 परसेंट आपकी महिलाएँ जरूर होंगी। अब यहाँ पर अगर हम बात करते हैं भूतपूर्व सैनिक की बात करते हैं, भूतपूर्व सैनिक में तीन सौ सत्तासी है। इसी प्रकार हम इसका भी निकालेंगे परसेंटेज, इसका भी जब हम निकालेंगे इस तरीके से टोटल में, तो ये लगभग 4.89 लगभग आएगा, तो लगभग ये 5% इसको भी मान लेते हैं। यानी भूतपूर्व सैनिक की आपकी 5% वैकेंसी है टोटल, लेकिन आपकी आठ हज़ार पचासी ही रहेंगी। अब यहाँ पर हम देखने वाले हैं कि कैसे वैकेंसियों में डिस्ट्रीब्यूट होगा, किस तरीके से होगा। 20% हमने आपको दिखा दिया है कि 20% आपकी महिलाएँ जो हैं आपकी क्या हैं, मतलब फिक्स है कि 20% लेना ही है। यहाँ पर आप देख सकते हैं ये आपकी वैकेंसियाँ हो गई है ना। यहाँ पर हम आपको दिखाने वाले हैं चार्ट में, आप सब कुछ समझ जाएँगे अच्छे से। देखिए दिख रहा होगा, थोड़ा सा आप जूम कर लीजिएगा। देखिए यहाँ पर जो कुल पद आपके हैं आठ हज़ार पचासी हैं, ठीक है ना। और यहाँ पर कुल पद अगर आठ, यहाँ पर देखिए, यहाँ पर जो वैकेंसी आपकी बत्तीस सौ इकहत्तर दी गई है, इसमें से जो मेल कैंडिडेट होंगे वो कितने होंगे, अस्सी परसेंट होंगे। इसमें ट्वेंटी परसेंट आपकी रिजर्व है महिलाएँ की सीटें, महिलाओं की यानी फीमेल कैंडिडेट की। यानी जनरल में आपकी महिलाओं की जो वैकेंसी है छः सौ अड़तालीस है, छब्बीस सौ तेईस आपकी मेल हो गई। इसी प्रकार हमने ओबीसी में निकाला है, सबका बीस बीस परसेंट, सत्रह सौ तैंतालीस मेल होंगे और यहाँ पर आपके चार सौ इकतीस आपके फीमेल होंगे। इस तरीके से हमने हर कैटेगरी का निकाल लिया। इसके बाद सबको जोड़ेंगे, चाहे जनरल हो, ओबीसी, एसटी, ईडब्ल्यूएस, सबको जोड़ेंगे तो टोटल आपकी महिलाओं की संख्या 1604 आपकी आएगी। 1604 आपकी महिलाएँ। इस तरीके से कोई अलग से वैकेंसी नहीं है। काफ़ी लोगों को लगता है कि सोलह चार सिर्फ वैकेंसी आपकी अलग है महिलाओं की, महिलाएँ सब कैटेगरी में बटी हुई हैं, उन मिला के सबका टोटल सोलह चार है, हर विभाग में अलग अलग है। अब यहाँ पर देखते हैं हॉरिजॉन्टल और क्षैतिज आरक्षण क्या होता है। इस चीज़ को देखिए बहुत ही आसानी से समझ लेते हैं, है ना। यहाँ पर समझ लेते हैं, देखिए हॉरिजॉन्टल को ही क्षैतिज कहते हैं, वर्टिकल यानी आपका लंबवत होता है। जैसे कि आप ये जानते हैं जनरल, जनरल की वैकेंसी आपकी दी गई है, जनरल में कोई आरक्षण नहीं होता, यूआर कहते हैं अनरिजर्व। ओबीसी में देखिए आपका 27 परसेंट आपका आरक्षण है, 27 परसेंट आपका आरक्षण है, ठीक है ना। इसके बाद एससी में आपका कितना है, 15 परसेंट आपका आरक्षण है, 15 परसेंट है। एसटी में आपका साढ़े सात परसेंट आरक्षण है, ईडब्ल्यूएस में 10 परसेंट है। इन सबको जोड़ेंगे, इन सबको जोड़ेंगे तो आपका आएगा उनसठ दशमलव पाँच परसेंट, यानी लगभग आपका आएगा साठ परसेंट। हमने ये मान लिया कि साठ परसेंट आपका आरक्षण, मतलब साठ परसेंट आपका आरक्षण है। तो जो आठ हज़ार पचासी में जो वैकेंसी आपकी होंगी वो साठ परसेंट, साठ परसेंट वैकेंसी आपकी क्या होंगी, रिजर्व होंगी। तो आठ हज़ार पचासी का जब चालीस परसेंट निकालेंगे तो लगभग आपका बत्तीस सौ इकहत्तर आएगा। वैकेंसियाँ किस तरीके से बनाई गई ये चीज़ें समझ लीजिए। आठ हज़ार पचासी में ये तो आरक्षण की है, ये ये लगभग आप मान लीजिए साठ परसेंट, ये जो आठ हज़ार पचासी का हम निकालेंगे साठ परसेंट, तो उनमें सबका ये मिला के सब होगा पूरा जितना है, ठीक है ना। और लेकिन ये बत्तीस सौ इकहत्तर आपका चालीस परसेंट ही है, ठीक है ना, चालीस परसेंट है। अब ये जो आरक्षण ये दिया गया, ये जो कॉलम हमने बनाया, इसको बोलते हैं आपका वर्टिकल, ठीक है ना, वर्टिकल बोलते हैं, लंबवत बोलते हैं। लंबवत का मतलब ये होता है कि जैसे मान लीजिए कोई, जैसे यहाँ पर हमने मान लिया कि साठ और चालीस का बटा हुआ है, चालीस परसेंट मान लेते हैं जनरल है आपका, ठीक है ना, चालीस परसेंट वैकेंसी आपकी फिक्स है, जनरल की है। जैसे कोई कैंडिडेट ओबीसी का है, मान लेते हैं यहाँ पर देखिए एक से लेकर मान लेते हैं कि चालीस रैंक तक, चालीस परसेंट है ना, अगर हम हंड्रेड मान के चलते हैं परसेंटेज में कि अगर हंड्रेड परसेंट अपने आप में समझाने लिए बता रहे हैं, हंड्रेड परसेंट में मान लेते हैं कि जो चालीस बच्चे हैं वो आपके जनरल के लिए जाएँगे, चालीस तो आपके कन्फर्म है, जनरल की सीटें फिक्स हैं। और यहाँ पर जो साठ सीटें आपकी हैं वो कैसी सीटें हैं आपकी, साठ सीटें मान लेते हैं सब कैटेगरी की हैं, सब OBC, SC, ST, EW ये सब आरक्षण की हैं, ठीक है ना। अब मान लीजिए एक से लेकर चालीस रैंक तक जिनकी भी आएगी ना वो जनरल में काउंट किए जाएँगे। चाहे अगर जनरल के काउंट में अगर मान लेते हैं कोई ओबीसी का आ गया, कोई एससी का आ गया या एसटी का आ गया, अगर इन 40 में से कोई अगर आ गया तो उसको जनरल मान लिया जाएगा, उसको फिर इस कैटेगरी में काउंट नहीं किया जाएगा। अगर मान लेते हैं कि 40 के 40 सीटें अगर ओबीसी से भर जाती है, ठीक है ना, तो आरक्षण ओबीसी को जो था वो आपका मान लिया जाएगा कंप्लीट हो चुका है, ठीक है ना। अगर ये बच्चे अगर यहाँ पे पहुँच जाते हैं, ठीक है ना, जनरल पे, तो मान लेंगे आरक्षण आपका कंप्लीट हो जाता है। इसके बाद अगर कुछ सीटें बचती हैं कैटेगरी में तो उन सीटों को फिर भरा जाता है, ये चीज़ आपकी होती है, ठीक है ना। इस तरीके से आपकी कट ऑफ बनेगी। और जो 60 परसेंट है इसमें जो वैकेंसी आपकी है अलग अलग आपकी दी गई है, किसकी कितनी वैकेंसी है, ये कैटेगरी आप समझ गए होंगे अच्छे से, ठीक है ना। इस तरीके से आपके डिस्ट्रीब्यूट होगा परसेंटेज के हिसाब से। अब यहाँ पर भी देखते हैं, यहाँ पर जो वैकेंसी आपकी दी गई है आठ हज़ार पचासी, इसमें देखिए मेल आपकी जो वैकेंसी है ना ये छब्बीस सौ तेईस है, जनरल के बता रहे हैं, छः सौ अड़तालीस आपकी क्या है, फीमेल की है। अब मान लीजिए यहाँ पर देखिए नोटिफिकेशन में आप ध्यान से पढ़िएगा, यहाँ पर साफ साफ लिखा हुआ है, यहाँ पर देखिए एक पॉइंट हम आपको पढ़ाने वाले हैं, यहाँ पे साफ साफ लिखा हुआ है महिला आरक्षण के अंतर्गत महिलाओं को शासनादेश, इस तरीके से लिखा हुआ लंबवत श्रेणी, लंबवत श्रेणी में रखा जाएगा जिनसे वे संबंधित हैं, ठीक है ना, जिनसे वे क्या है, संबंधित हैं। अब देखिए, अब इसको पहले समझ लीजिए, लंबवत तो समझ गए होंगे आरक्षण कैसे होता है, ठीक है ना, लंबवत हमने आपको समझा दिया है। ये इस तरीके से जो आपकी कटाप बनती है ना, जो इस तरीके से कटाप आपकी बनती है ऐसे, ठीक है ना, मान लेते हैं कि ये तो यहाँ से शुरू करते हैं ओबीसी से, ये जो आपकी जो परसेंटेज आपका होता है ना सत्ताईस परसेंट, ये तो लंबवत का मतलब होता है कि जैसे मान लीजिए ओबीसी का अगर बंदा मान लीजिए हैं कि यहाँ पर जनरल की जितनी सीटें अगर वो इसमें अगर योग्यता के अनुसार अगर इसमें पहुँच जाता है, मान लीजिए कि जनरल में पहुँच गया, जनरल की सीट में भी कंफर्म हो गया, तो जनरल की सीट में अपना मतलब उसका एक सीट उसकी पक्की हो गई, फिर उसको इस कैटेगरी में काउंट नहीं किया जाएगा, फिर वो जनरल पे काउंट किया जाएगा। ये मतलब होता है आपका, इसको बोलते हैं आपका क्या बोलते हैं, इसको लंबवत आरक्षण बोलते हैं, वर्टिकल बोलते हैं। क्षैतिज क्या होता है, जैसे ओबीसी है, ओबीसी की इतनी वैकेंसी है ना, और इसमें भी वैकेंसी आपकी इतनी है, मान लेते हैं ये मेल की है, ये फीमेल की मान लेते हैं, तो यहाँ पर जो आरक्षण होगा, मान लेते हैं ओबीसी में कुछ सीटें आपकी सत्रह सौ तैंतालीस टोटल सीटें आपकी हैं सत्रह सौ तैंतालीस मेल की, यहाँ पर भी कुछ आरक्षण मान लेते हैं आपका, ठीक है ना, इसमें भी मान लेते हैं महिलाओं में कुछ आरक्षण आपका दिया गया है। तो ये जो भी आरक्षण होगा ना, ये इसी तरीके से इसी में होगा, इसी में आप रहेंगे, आप ऊपर नहीं जा सकते। कहने का मतलब है क्षैतिज में अपनी जगह फिक्स होंगे, मतलब ये जो वैकेंसी है ना, इनमें अगर आरक्षण दे दिया जाएगा तो इस तरीके से आप चलेंगे, इसको क्षैतिज बोलते हैं, रैखिक यानी इस तरीके से पंक्ति के रूप में कह सकते हैं। तो इस तरीके से आप यहीं पे रहेंगे, ठीक है ना, अगर इसमें आरक्षण दिया जाता है। लेकिन साफ साफ महिलाओं को बोला गया लंबवत, तो लंबवत का मतलब जो ही भी वैकेंसी आपके 355 है, इधर है ये सब, तो इस कैटेगरी में वैकेंसियाँ जो आप कैटेगरी में आ रहे हैं वो तो वैकेंसी आपकी है ही। अगर आप जनरल में फाइट करते हैं तो आप इसमें भी आप चले जाएंगे, ठीक है ना, जनरल में चले जाएंगे। अब मान लीजिए ओबीसी में जैसे 648 मान लीजिए बच्चे हमको लेना है फीमेल में, जनरल पे लेना है। अब मान लीजिए ओबीसी एससी एसटी की सीटें हमारी फिक्स हैं, इतनी सीटें तो आपकी हैं ही, ठीक है ना। अगर इनमें से कोई अगर मान लेते हैं कोई अगर यहाँ पे चला जाता है जनरल वाली सीट में तो उसको जनरल में जोड़ लिया जाएगा, ठीक है ना। बाकी इनमें तो आरक्षण आपका है ही, जो आपका 335 है, ये सीटें तो आपकी फिक्स हैं ही, ये तो आपकी फिक्स हैं ही। लेकिन यहाँ पर अगर आप जनरल पे फाइट करेंगे जनरल, तो कुल मिला के देखिए जनरल वालों के लिए 648 सीटें ही सिर्फ हैं महिलाओं की, 648 सीट ही महिलाओं को सिर्फ मिलेंगी, इसके अलावा नहीं मिलेंगी। बट यहाँ पर ओबीसी कोई महिला है ना, उसकी 431 सीट तो ये हैं ही आपकी, है ना। और इसके अलावा ये जो 648 सीटें जनरल की, इसमें भी वो जा सकता है। तो इस तरीके से आप देख सकते हैं सारा कैटेगरीज वाइज हमने बता दिया है किस तरीके से आपका कटऑफ आपका बनेगा। क्षैतिज और लंबवत समझ गए होंगे। क्षैतिज में जो आपका आरक्षण है वो इस तरीके चलेगा। मान लीजिए सत्रह तैंतालीस में कोई आरक्षण दिया, आप इसी में रहेंगे, है ना, इसी में, मतलब ऊपर जंप नहीं कर सकते हैं। और वर्टिकल में ऊपर भी आप जंप कर सकते हैं, यानी जनरल पे भी आप जा सकते हैं। ये मतलब होता है सीधे सीधे कि जो आपकी लंबवत होता है उसमें आप कैटेगरी आप कुछ भी हो, अगर आप जनरल पे रहेंगे, अगर आपकी आती है जनरल में चले जाएंगे। क्षैतिज में अगर आप ओबीसी में ओबीसी में रहेंगे, इस तरीके से आपका होता है। तो महिलाओं के लिए इन्होंने साफ साफ मेंशन कर रखा है कि लंबवत कटऑफ आपकी बनने वाली है। चलिए यही जानकारी आपको देनी थी। इसके अलावा कोई और सवाल हो, कोई प्रश्न हो तो आप पूछ पूछ सकते हैं। इसके अलावा कोई अगर आपके डाउट है, ठीक है, यही आपको वैकेंसियों के बारे में हमने डिस्ट्रीब्यूट कर दिया है, कितनी मेल की हैं कितनी फीमेल की हैं, यही सब आपकी वैकेंसियाँ पूरी डिस्ट्रीब्यूट हुई है। टोटल आपके आठ हज़ार पचासी। इसी तरीके तीन सौ सत्तासी वैकेंसी है ना, उनको भी देखिए इसी तरीके से डिस्ट्रीब्यूट कर लेंगे। मतलब पाँच परसेंट की टोटल वैकेंसी मेल में इतनी है, पाँच परसेंट उनकी है, मतलब इसका पाँच परसेंट निकालेंगे ना तो आपकी जो आपकी मतलब भूतपूर्व सैनिक की है ना, वो वैकेंसी आपकी निकल आएंगी कितनी कितनी हर कैटेगरी में। यही सेम मतलब कॉन्सेप्ट इसमें भी लगने वाला है। चलिए दोस्तों यही जानकारी आपको देनी थी। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर कर दीजिएगा, जो भी कोई समस्या हो कमेंट करके पूछ लीजिएगा। वीडियो दोस्तों, धन्यवाद।